आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello students, तो आज के मारा question है An object 4 cm in size is placed 25 cm in front of a concave mirror a focal length 15 cm Draw a ray diagram to show the formation of image in this case ठीक है, तो हमें इसकी image formation करवानी है तो एक काम करते हैं, पहले इसका diagram बनाते हैं जल्दी से diagram के लिए मुझे क्या-क्या requirements होगी सबसे पहले मुझे बनाना पड़ेगा एक concave mirror ठीक है, तो यह हो गया हमारे पास एक concave mirror जिसका यह वाला side जो हो है, polished ठीक है तो अब हम क्या करते हैं, एक इसके उपर बना लेते हैं इसका principle axis और यहाँ पे इसका बना लेते है focus यहाँ पे इसका center of curvature C बनेगा focal length 15 cm दे रखी है लेकिन object जो है, वो 25 cm की दूरी बे रखा है 15, यहाँ तक का distance होगा 15, और यह जो है 2 times of curve होता है, तो यह होगा 30 और object 25 पे, तो object कहीं यहाँ रखा हुआ है हमारे पास already अगर मैं इसका image formation करवाना चाहूँ तो क्या होगा, एक straight line हम incident करवाएंगे, ठीक है तो यह जो light ray जा रही है, यह parallel है किसके principle axis के, और उसके बाद जब यह यहाँ से reflect होगी तो यह किस से pass करेगी, यह pass करेगी इसके focus से, मानते हो अच्छा, इसके बाद हम लोग दूसरी lighter incident करवाते हैं यहाँ से, इसके pole से, जब यह pole से होके गुजरेगा, तो यह as it is दोनों को equal करते होगे आगे निकल जाएगा, यह दोना angles को बराबर करते होगे निकल जाएगा और मेरा overall जो image है वो यहाँ कहीं बन रही होगी तो इसकी image देख सकते हो, कैसी बनने वाली है, इसकी image के बारे में अगर मैं बात करूँ, तो image real बनेगी ठीक है, plus inverted बनेगी, क्योंकि यह दोनों चीज़े मुझे diagram में दिखाई दे रही है, और साथ में magnified भी बनने वाली है ठीक है, अब मुझे बस एक चीज की कमी है, मेरे पास इसका distance नहीं है object distance तो मेरे पास है 25 cm का, लेकिन image का मेरे पास distance नहीं है, तो वो calculate कर लेते हैं, हमारे पास u दे रखा है minus 25, minus इसलिए लिया, क्योंकि sign convention बोलता है, left में रखे चीज़ों को negative distances दिये जाते है sign convention में, v हमें निकालना है, focal length minus 15 cm, negative इसलिए क्योंकि concave mirror का focus left side पे होता है, negative sign होता है left side के सारे distances का, ठीक है, तो 1 by v is equal to 1 by f minus 1 by u यह basically क्या है, आपका lens formula, आपका mirror formula है तो 1 by v is equal to 1 by f कितना हो गया इसकी जगे यह डाल दो और plus यह हो गया ठीक है, plus इसलिए क्योंकि यह minus था और हमने already minus value put करी है इसको solve करके हमारा answer कितना जाता है 2 by 75 with a negative sign तो v की value मेरे पस कितनी आ गई, minus 37.5 cm तो मुझे पता चल गया image कहां बनी होगी, तो अब हम लोग अपने इस diagram में इसको भी label कर सकते हैं कि जो image है, यह 37.5 cm की दूरे पर बनी होगी, तो I hope यह question सबको समझ आ गया होगा, यहाँ पे कुछ और चीज़े हम label कर सकते हैं, जैसे कि यह इसका pole हो गया, इसको A, B से label किया जा सकता है और इसको A, B, D, से label किया जा सकता है इसके साथ यह question हो जाता है, complete Classics to 12 से लेके Need IIT जेही means और advanced के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज यह डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीचे अपने doubt आच 4444 सुपर